नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? बंगाल से वापस दिल्ली आकर अच्छा महसूस हो रहा है, इसलिए नहीं कि हम बहुत महफूज वापस आ गए, हमारे ऊपर कोई हमला नहीं हुआ, इसलिए नहीं, इसलिए क्योंकि हमारे वीडियोस लोगों तक पहुंच रहे हैं। Facebook page SumanPandey the fact पर जब आप जाएंगे तो अपने वीडियो की reach more than 5 million cross कर चुकी है। तो this is a big achievement. तो thank you so much first of all हमारे सारे व्यूअर्स को, जिसकी लगभग अभी 3 मिलियन व्यूज़ हो चुके हैं जिस वीडियो की, और अभी भी अराउंड 2500 के अप्रॉक्स कंटिन्यू लाइव वॉचिंग चल रही है। तो आज मैं इंडोर इसलिए कर रही हूँ और आपसे इसलिए बात कर रही हूँ क्योंकि may be in few days हम फिर से ग्राउंड रिपोर्टिंग करेंगे, क्योंकि हमारे चैनल का मेन मकसद यही है कि हम जन जन तक पहुंचे और वहाँ की जनता क्या जूझ रही है, क्या परेशानी है उनको, और किस पार्टी को उनको वोट करना चाहिए और क्यों करना चाहिए। मैं टीएमसी के खिलाफ नहीं, मैं बीजेपी के फेवर में नहीं, मैं सिर्फ और सिर्फ वो आप तक पहुंचाऊंगी जो वो सोचते हैं, जो वो कहते हैं, जो उन्होंने सहा है या जो वो सह रहे हैं, या फिर उन्हें सहना पड़ सकता है अगर बीजेपी की सरकार आ जाती है तो, या फिर उन्हें सहना पड़ सकता है अगर टीएमसी की सरकार बरकरार रहती है सत्ता पर। तो दोस्तों, एक छोटी सी एनालाइजेशन आपसे शेयर करने आई हूं मैं आज, लेकिन उससे पहले आपने अभी हाल ही में एक खबर सुनी कि किस तरीके से ममता बनर्जी जहां पे अपने खुद के घर को छोड़कर नन्दीग्राम से पर्चा भरने चली हैं, जहां पे सुद-, अ, अधिकारी जी को उन्होंने एक कांटे का टक्कर दिया है, जहां पे suvendu adhikari को लेकर ये बातें भी सामने आई कि उन्होंने बोला है कि अगर वो राजनीति छोड़ देंगे अगर उन्होंने 50,000 वोट से ममता बनर्जी को नहीं हराया तो। वहीं पे जिस जगह से, जिन लोगों के बदौलत ममता बनर्जी इस बार चुनाव लड़ने वाली हैं नन्दीग्राम से, वहां के लोगों पर आज एलिगेशन लगाते हुए नजर आई, वहीं के लोगों पर आज वो उंगली उठाते हुए नजर आई। जिन लोगों के बलबूते वो बंगाल की सत्ता पे बरकरार रहना चाहती हैं, उन्हीं पर आज वो उंगली उठा रही थी कि इन लोगों ने मुझ पर हमला किया, इन लोगों ने मुझे धक्का दिया, मारा पीटा, उरी बाबा, कुछ अलग ही एक ड-, कॉमेडी ड्रामा थ्रिलर हमें देखने को मिला। इस तरीके से उनकी सांसें रुकती हुई नजर आई उनके गाड़ी में जब वो हॉस्पिटल के लिए उनको लेकर जाया जा रहा था। लेकिन वहीं ये अलग बात है, जब उनसे सवाल पूछे जा रहे थे तो उनकी रुकती और थमती हुई सांसें और धड़कन दोनों वापस आ जा रही थी और वो बिल्कुल सही तरीके से मीडिया को जवाब देकर बताना चाह रही थी कि बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने और बीजेपी के लोगों ने और उस भीड़ ने मुझ पे हमला किया। अरे जहां से आप खड़ी हो रही हैं, जिनके बदौलत आप कुर्सी को पाना चाहती हैं फिर से, जिनके बदौलत आप suvendu Adhikari को हराना चाहती हैं, उन पर तो भरोसा कीजिए। अगर आपको अपनी जनता पे भरोसा नहीं है तो आपकी जनता आप पर भरोसा करके आपको चुनाव में क्यों जितवाएगी, वोट क्यों देगी ममता दीदी? दोस्तों, जहां नन्दीग्राम का ये घटना सामने आया, वहीं पे कई ऐसे स्टिंग ऑपरेशन हुए, कई ऐसे मीडिया रिपोर्टिंग हुई, कई ऐसे चैनल्स ने सीसीटीवी फुटेज निकाली जहां पे ये चीजें क्लियर हो गई कि वहां पे जबरदस्ती किसी तरीके का भी होड़ हड़कंप या फिर किसी भी तरीके की धक्का धुक्की ममता बनर्जी के साथ नहीं हुई। जब चुनाव आयोग ने इस बात की छानबीन करने के लिए और वहां के ऑफिसर्स के ऊपर कार्रवाई करने की बात ठानी, तो वहां पे ममता बनर्जी का स्टेटमेंट जो हादसा और घटना की जो एक लाइनिंग है दोनों का पलट के रख दिया। उन्होंने जो एक बड़ी घटना को अगले ठीक 24 घंटे में एक हादसा को, घटना को हादसा में बदल दिया। ममता दीदी, घटना और हादसा में जमीन और आसमान का फर्क होता है। जिनके साथ हादसा होता है और जिनके साथ घटना होता है, कभी उनसे मिलकर तो देखिए, फिर आपको पता चलेगा। लेकिन आपका जो मंसूबे थे, आपके जो प्लानिंग थी, आपके ऊपर ही भारी पड़ गया। तो ये नन्दीग्राम प्लान, जहां पे पहले कहते हैं इस चुनाव को जीतने के लिए ममता दीदी ने शाम दाम दंड भेद हर चीज का इस्तेमाल किया, दंगा के साथ साथ इस बार चोट और अपने ऊपर ही हमला करने लग गई, अपने ऊपर एक नए नाटक सामने ला रही हैं। लेकिन इस बात को लेकर सामने खुलासा हुआ और एक्सपोज हो गया कि एक मामूली घटना था जो उनके खुद के गाड़ी से चोट लगी। लेकिन ताज्जुब की बात यह है, क्या बंगाल की जनता या भारत की जनता इस बात से क्या अभी भी, क्या आपको लगता है उनको पता नहीं है कि अगर कोई भीड़ या बीजेपी के कार्यकर्ता या कोई गुंडे ममता बनर्जी जो मुख्यमंत्री, जो सुप्रीमो है बंगाल की, मैं कहूं जो शेरनी है बंगाल की, नो डाउट मैं बंगाल से आई हूं, बंगाल की मोनोपोली मैंने देखा है, बहुत करीब से मैंने उसको भांपा है, बहुत करीब से मैंने उसको समझा है, वहां से लोगों से मिलकर मैंने इस बात को रियलाइज किया है कि हाँ, ममता बनर्जी है शेरनी, चाहे वो घायल ही सही, जिसको कि एक डर है, एक बौखलाहट है, एक झिलमिलाहट है। अब उस डर में वो जी रही हैं कि क्या ये शेरनी का सत्ता मुझसे छिन जाएगी, क्या ये टक्कर मेरा बीजेपी का सत, जो मेरी जो कुर्सी है कहीं ना कहीं आज खतरे में है। और इस डर और बौखलाहट में उन्होंने अपने हर चरम को पार कर दिया है। अब वो कुछ भी करने को तैयार हैं, लेकिन उनकी कमजोरी खुद उनके विधायक हैं जो एक-एक करके छोड़कर बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। इसका वजह क्या है ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। दोस्तों, मैंने गली गली और गांव-गांव और वार्ड वार्ड मैंने छान मारा, बहुत लोगों से हमने बात की और वहां पर हमने इस चीज़ को बहुत करीब से जाना कि महिला सुरक्षा के नाम पर बंगाल आज बहुत ही बुरी हालात में है। वहां पे हमने देखा इंफ्रास्ट्रक्चर और एजुकेशन, जहां पे अर्बन एरियाज में बहुत हद तक सुधार है, no doubt Mamata Banerjee worked so well यहाँ पे रूरल एरियाज में, लेकिन अर्बन एरियाज में but what she did for rural areas, उन्होंने विलेजर्स के लिए क्या किया, दलित के लिए क्या किया, उन्होंने गरीबों के लिए क्या किया। जो गरीब थे उनको और गरीब बना दिया, जो किसान थे उनको मजदूर बना दिया, और मजदूर भी इस कदर से मजदूरी कर रहे हैं कि शाम को उनको दो रोटी भी उनके परिवार को नसीब होगा या नहीं, वो भी सोचने पे मंजूर, मज-, मजबूर हुए पड़े हैं। मैंने वहाँ के कुछ ऐसे लेबर्स से बात किया, ऐसे समुदाय से बात किया जो कि किसी वक्त में फैक्ट्री में काम करते थे और ममता बनर्जी की वजह से फैक्ट्री में ताले लग गए और फैक्ट्री के दरवाजों से लेके फैक्ट्री खंडर बन के रह गया। आज उनके पास काम करने को नहीं है, उनके पास रोजी रोटी कमाने के लिए कुछ नहीं है, उनकी आंखों से आंसू नहीं रुकते। चाहे आप कैमरा के सामने उनसे इंटरव्यू क्यों ना ले रहे हो, लेकिन वो अपने दर्द को छुपा नहीं पाते। ये दर्द उनकी बातों से बयां होते हैं। आप मेरे चैनल पे मेरे ग्राउंड रिपोर्टिंग की वीडियोस देखिए, उनके दर्द को महसूस करने की कोशिश कीजिए। और चाहे आप बीजेपी के फेवर में हो या ना हो, लेकिन वहां के लोगों ने जो बीजेपी के बारे में, बीजेपी के काम के बारे में भले जिनको अंदाजा हो या ना हो, चाहे वो इस बात से सहमत हो या ना हो कि बीजेपी हमारे लिए कुछ कर सकती है, लेकिन वो बीजेपी को एक बार इसलिए वोट देना चाहते हैं क्योंकि वो टीएमसी से छुटकारा पाना चाहते हैं। वो एक बार, सिर्फ एक बार ही सही, लेकिन किसी और पार्टी को मौका देना चाहते हैं, चाहे इसलिए क्योंकि कोई तो ऐसा है जो उनकी किस्मत को बदल सके, कोई तो ऐसा है जो उनकी फूटी तकदीर को बदल सके। ये चीज़ें को हमने करीब से जाना। मैं सुमन पांडे आपसे प्रॉमिस करती हूँ कि बहुत जल्द हम फिर से बंगाल की धरती से ग्राउंड रिपोर्टिंग करेंगे और गांव-गांव जाकर आप तक बहुत सारी चीज़ों को इस लेवल से हम लेकर आएंगे जो शायद ही कोई न्यूज़ चैनल आप तक पहुंचा पाए। हम पूरी कोशिश करेंगे कि बंगाल की जो ज़मीनी सच्चाई है वो आप तक पहुंचाए, जिससे कि आप समझ सके कि क्या जूझ रही है, क्या सह रहे हैं। हिंदुस्तान में रहने के बावजूद भी, हिंदुस्तान का हिस्सा होने के बावजूद भी बंगाल में पाकिस्तान जैसी हालात क्यों हैं, क्यों डर और दहशत का माहौल है, क्यों गरीबी और भुखमरी का हालात है, आखिर क्या वजह है और कौन से परिवर्तन की तलाश है उनको। मेरे चैनल पे बने रहें, बहुत जल्द ग्राउंड रिपोर्ट फिर से हम करेंगे आपके लिए। और अभी तक का मेरा वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। Instagram का लिंक मैंने शेयर कर दिया है, Facebook का पेज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, Twitter के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कहीं भी कोई भी रिपोर्ट आप मुझसे मेरे द्वारा कराना चाहते हैं तो आप मुझे प्लीज मुझसे शेयर कीजिए। Do follow us और देश हित में, राष्ट्र हित में उठाए हुए कदम जोखिम हो सकते हैं, लेकिन जो उम्मीद, जो सेटिस्फैक्शन आपको मिलेगी खुद से, वो एक बार करके तो देखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।